दुनिया के लोग जब भारत आते हैं तो कहते हैं भारत बदल रहा है। आगदेश आत्म विश्वास से भड़ा हुआ है। भारत रूस के रिस्तों को नई उचाई दे रहे हैं। दुनिया के लोग जब भारत आते हैं तो कहते हैं भारत बदल रहा है। आप भी आते हैं पैसा ही लगता है ना। वो ऐसा क्या देख रहे हैं। वो देख रहे हैं कि भारत का काया कल्प, भारत का नव निर्मान, वो साप साप देख पा रहे हैं। जब भारत जी ट्वेंटी जैसे सफल आयोजर करता है, तब दुनिया एक स्वर से बोल उड़ती हैं। अरे, भारत तो बदल रहा है। जब भारत स्रिफ दस वर्सों में अपने एरपोर्ट के संख्या को बढ़ा कर, दो गुना कर देता है। तो दुनिया कहती है, वाकई भारत बदल रहा है। जब भारत सर्फ दस सान में चालीस हजार किलो मिटर से ज़्यादा, यहां कड़ा याद रखा है। चालीस हजार किलो मिटर से ज़्यादा रेल लाइन का इलेक्ट्रिफिकेशन कर देता है। तो दुनिया को भी भारत के पावर का एहसास होता है, उनको लगता है देश भदल जाहा है। आज अब भारत डिजिटल पेमेंट्स के नए रिकॉर्ड बना रहा है। आज अब भारत एल बन पॉइंट से सूरज की परिक्रमा पूरी करता है। आज अब भारत दुनिया का सबसे उंचा रेलवे ब्रिज बनाता है। आज जब दुनिया की सबसे उंची स्टेट्च्यू बनाता है। तो दुनिया कहती है, वाकई भारत बदल रहा है। और भारत कैसे बदल रहा है। कैसे बदल रहा है? भारत बदल रहा है क्योंकि भारत अपने एक सो चालीस करोड नागरिकों के सामर्थ पर भरोसा करता है। भारत बदल रहा है क्योंकि एक सो चालीस करोड भारत अब भारत को भिक्सित देश बनाने का सपना संकल पर ले करके पूरा करना चाहते हैं। हिंदुस्तान पूरा मेहनत कर रहा है, हर किसान कर रहा है, हर नवजवान कर रहा है, हर गरीब कर रहा है। आज दुनिया के अलग हिस्सों में जो मेरे भारतिय भाईवान रहते हैं, आप सभी भारतिय अपनी मात्र भूमी की उपलब्दियों पर सीना तान करके सरूंचा करकर करके गर्व करते हैं। आप गर्व से बताते हैं कि आपका भारत आज किन भुलंदियों को छू रहा है। अपने विदेशी दोस्तों के सामने भारत का जिक्र आते हैं, आप देश की उपलब्दियों की पूरी लिष्ट रख देते हैं, और वो सुनते ही रह जाते हैं। मैं जर आप से पूछता हूँ, क्या बताइए, मैं चो कह रहा हूँ सच है कि नहीं है। आप ऐसा करते हैं और नहीं करते हैं। आपको गर्व होता है कि नहीं होता है। दुनिया का आपकी तरफ देखने का नजरिया भी बढ़ला है कि नहीं बढ़ला है। ये एक सो चालीस करोड देश वाजियों ने करके दिखाया है। आज एक सो चालीस करोड भारतिय दसकों से चली आ रही समस्याओं को सुल्जाने में विश्वास करता है। कारपेट के नीचे दबा करके गुजारा करना अब देश को गुवारा नहीं है दोस्तों। आज एक सो चालीस करोड भारतिय आ हर क्षेत्र में सबसे आगे निकलने की तयारी में जूटे रहते हैं। आपने भी देखा हैं। हम अपनी अर्थववस्ता को सिर्फ कोविड संकर से बहार निकाल करके नहीं लाएं। बलकि भारत ने अपनी अर्थववस्ता को दुनिया की सबसे मजबूत इकोनमी में से एक बना दिया। हम अपने इंफ्रास्ट्रक्चर की कम्या दूर तो कर रही रहे हैं। बलकि हम ग्लोबल स्टांडर के माइस्टोन क्रियेट कर रहे हैं। हम सिर्फ अपनी स्वास्त सिवाएं सुधार रहे ऐसा नहीं। बलकि देश के हर गरीब को मुक्त इलाज की सुविधा भी दे रहे हैं। और दुनिया की सबसे बड़ी हेल्ट एशॉरंस स्कीम चलाते हैं। आई उसमान भारत। ये दुनिया की सबसे बड़ी स्कीम है। ये सब कैसे हो रहा है दोस्तों। इसे कौन कर रहा है। मैं फिर कहता हूँ एक सो चालीस करोर देश वासी है। वो सपने भी देखते हैं। संकल्पी भी करते हैं। और सिध्धी के लिए जी जान से जुटे रहते हैं। ये हमारे नागरिकों की महनत, लगन और निष्ठा से संभव हो रहा है। साथियों, भारत में ये बडलाव सिर्फ सिस्टिम और इंफ्रास्ट्रक्चर का ही नहीं है। ये बडलाव देश के हर नागरिक के, हर नवजवान के आत्म विश्वास में भी दिख रहा है। और आप जानते हैं, सफलता की जो पहली सिड़ी होती है न, वो खुद का आत्म विश्वास होता है। 2014 के पहले हम निराशा की गर्त में डूप चुके थे। हताशा, निराशा ने हमको जकड लिया था। आज देश आत्म विश्वास से भरा हुआ है। एक ही बिमारी के दो पेशंट अस्पताल में हो। उतने ही सामर्थमान डॉक्टर हो। उतने ही सामर्थमान डॉक्टर हो। लेकिन एक निराशा में डुबा हुआ पेशंट हो। दूसरा आत्मविश्वास से भरा हुआ पेशंट हो तो आपने देखा होगा आत्मविश्वास से भरा हुआ पेशंट कुछी हपतों में ठीक होकर गश्पताल से बहर आता है निराशा में डूबा हुआ पेशंट को किसी और को उठा के लेकर जाना पड़ता है आदेश आत्म विश्वास से भरा हुआ है और ये हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पुझी है आपने भी हाल में T20 भुलकप में और मुझे पक्ता विश्वास हैं यहां भी आपने उस विक्तरी को सेलिब्रेट किया ही होगा किया था और नहीं किया था गर्व हो रहा था नहीं हो रहा था वर्ड कप को जीतने की असली स्टोरी जीत की यात्रा भी है आज का युआ और आज का युआ भारत आखरी बोल और आखरी पल तक हार नहीं मानता है और विजय उनी के चरण चुमती है जो हार मानने को तयार नहीं होते हैं यह भावना सिर्फ क्रिकेट तक सिभित नहीं है बलकि दूसरे खेलों में भी दिख नहीं है बीते सालों में हम इंटरनेशनल टूर्णामेंट में हमारे एथलेट्स दे अइतिहासित प्रदर्शन किये हैं इस बार पेरिस ओलेम्पिक में भी भारत की तरप से एक शांदार टीम भीजी जा रही है आप देखेगा पूरी टीम सारे एथलेट्स कैसे अपना दम दिखाएंगे भारत की युवाशक्ति का यही आत्मविश्वास भारत की असली पूंजी है और यही युवाशक्ति भारत को 21 सदी की नई उचाईयो पर पहुंचाने का सबसे बड़ा सामर्थ दिखाती है साथ्यों आपने चुनाव का महल भी देखा होगा टीवी पर देखते होंगे चुनाव कैसा चल रहा है कोन क्या कह रहा है कोन क्या कर रहा है साथ्यों चुनाव के दौर्वन में कहता था कि बीते दस सालों में भारत ने जो विकास किया वो तो सिर्फ एक ट्रेलर है आने वाले दस साल और भी फास्ट ग्रोथ के होने वाले है सेमी कंड़क्टर से एलेक्ट्रोनिक मेनिफेक्टरिंग तक ग्रीन हाइडरोजन से एलेक्ट्रिक वेहिकल तक और वर्लक्राज इंफ्रस्ट्रक्टर भारत की नई गती दुनिया के विकास का और मैं बहुत जिम्मेवारी से कह रहा हूँ दुनिया के विकास का अध्याय लिखेगी आज ग्लोबल एकोनामी की ग्रोथ में 15 परसेंट भारत पंट्रिबूट कर रही है आने वाले समय में इसका और ज़्यादा विस्तार होना तय है ग्लोबल पावर्टी से लेकर क्राइमेट चेंज तक हर चैलेंज को चैलेंज करने में भारत सबसे आगे रहेगा और मेरे तो डी एने में है चुनोती को चुनोती देना जाओने! जाओने! サव वाओने! मुझे खुशी है, बस यही प्यार जो है ने, दोस्तो, जब देश वास्वों के साथ, दुरी का अवकासी न हो, जो सोच लीडर के मन में चलती है, वही सोच जब जन मन में होती है ने, तो अपार उर्जा जनरेट हो जाती है, दोस्तो, और यही मैं देख रहा हूँ यहां पर, साथियों, मुझे खुशी है, कि ग्लोबल प्रोस्परिटी को नई उर्जा देने के लिए, भारत और रूस कंदे से कंधा मिला कर चल रहे हैं, यहां मुझूद आप सभी लोग भारत और रूस के समंधों को और नई उंचाई दे रहे हैं, आपने, अपनी महनत से, अपनी इमानदारी से, रूस के समाज में अपना योगदान दिया है, साथियों में दसकों से, भारत और रूस के बीच, जो अनोखा रिस्ता है, उसका कायल रहा हूँ, रूस सब्द सुनते ही, हर भारतिय के मन में पहला शब्दा आता है, भारत के सुख दुख का साथि, भारत का भरोसे मन दोस्त, हमारे रश्यन फ्रेंड्स इसे दुजवा कहते हैं, और हम हिंदी में इसे दोस्ती कहते हैं, रूस में सर्दी के मौसम में टेंपरेचर कितना ही माइनस में नीचे क्योंने चला जाए, भारत रूस की दोस्ती हमेशा प्रस में रही है, गर्म जोशी बरी रही है। यह रिस्ता मिच्यल ट्रस्ट और मिच्यल रिस्पेक की मजबूत नीव पर बना है। और वो गाना तो यहां के घर घर में कभी गाया जाता था। सर पे लाल टो की रूसी। फिर भी, फिर भी, फिर भी, फिर भी, यह गीत बले ही पुराना हो गया हो, लेकिन सेंटिमेंट्स एवर ग्रीन है। पुराने समय में, स्रीमान राजकपूर, स्रीमान मिथुन्दा, ऐसे कलाकारों ने भारत और रूस की संस्कूति की दोस्ती को मजबूत किया। बारत रूस के हमारे रिस्तों को हमारे सिनेमा ने आगे बढ़ाया। और आज आप सभी भारत रूस के रिस्तों को नई उंचाई दे रहे हैं। हमारे रिस्तों की गरता अनेग बार परखी गई है। और हर बार हमारी दोस्ती बहुत मजबूत होकर के उबरी है। साथियों, भारत रूस की इसी दोस्ती के लिए, मैं विशेश रूप से, मेरे प्रियम मित्र, प्रसिदेंट पुटिन की लेडर सिल्की पी सराना करूंगा। उन्होंने दसक, बहुत दसक से ज़्यादा समय तक इस पार्टरसिप को मजबूती देने के लिए शांदार काम किया है। बीटे दस सालों में, मैं चठी बार रश्या आया हूँ, और इन सालों में, हम एक दूसरे से सत्तरा बार मिले हैं। ये सारी मिटिंग, ट्रस्ट और रिस्पेक्ट को बढ़ाने वाली रही है। जब हमारे स्टूडेंट्स संगर्ष के बीच फसे थे, तो प्रसिदेंट पुटीन ने हुए वापस भारत पहुंचाने में हमारी मदद की थे। मैं रूस के लोगों का, मेरे मित्र प्रसिदेंट पुटीन का, इसके लिए भी फिर से आभार व्यक्त करता हूं। साथियों, आज बड़ी संख्या में हमारे नवजवान रशिया में पढ़ाई के लिए आते हैं। मुझे बताया गया है कि यहां अलग-अलग राज्यों की एक्सोशेशन भी है। इससे हर राज्यों के त्योहारों, खानपान, भाशा, बोली, गीत, संगीत की विविदिता भी यहां बनी रहती है। आप यहां होली दिवाली से लेकर हर्ट और हार धुमधाम से मनाते हैं। भारत के स्वतमत्रता दिवस को भी यहां उत्साह और उमंग से मनाये जाता है। और मैं आशा करूँगा इस बार 15 अगस तो और शांदार होनी चाहिए। पिछले महिने इंटर्नेशनल योगिडे पर भी हजारों लोगों ने हाँ पाटिसिपेट किया। मुझे एक और बात देकर और भी अच्छा लगता है। यहां जो हमारे रश्यन दोस्त हैं वो भी उन तोहारों को मनाने के लिए उतने ही जोच से आपके साथ सामील होते हैं। यह पीपल टू पीपल कनेक्ट सरकारों के दायरे से बहुत उपर होता हैं और वो एक बहुत बड़ी ताकत भी होता है। और साथियों इसी पॉजिटिविटी के बीच मैं आप से एक और गुड न्यूज भी शेयर करना चाहता हूं। आप सोत्ते होंगे कौन से गुड न्यूज आए। कजान और युकातेरिन भूर्ग में दो नए कांसलेट खोलने का निरने लिया गया। आप साथियों इसे आना जाना और ग्यापार कारोभार और आसान होगा। साथियों हमारे सम्मंधों का एक प्रतीक अस्त्राखान का इंडिया हाउस भी है। सत्रहवी शताबदी में गुजरात के व्यापारी वहां बसे थे। जब मैं गुजरात का नया नया मुख्यमंद्री बढ़ा था तब मैं वहां गया था। दो साल पहले नौर्ट साउट ट्रांस्पोर्ट कोरिडोर से पहला कॉमर्शियल कंसाइनमेंट भी यहां पहुचा। यह कॉरिडोर मुंबई और अस्राखान की पॉर्ट सीटी को आपस पे जोड़ता है। अब हम चेंजने व्लादी वास्तोक इस्टन मेरिटाइम कोरिडोर पर भी काम कर रहे हैं। हम दोनों देश गंगा बोलगा डायलोग अप सिविलाइजेशन से एक दुधरे को रीडिस्कवर कर रहे हैं। प्रेंट्स, तो एक प्रेंटी फुट्टीन में जब मैं यहां आया था, तब मैंने कहा था कि इक्टीसवी सदी भारत की होगी। तब मैं कह रहा था, आज दुनिया कह रही है। दुनिया के सभी एक्षपर्ट्स उनके बीच में इस विशे में कोई विवाद नहीं रहा है। सब कहते हैं, इक्टीसवी सदी भारत की सदी है। आज विश्वबंधों के रूप में भारत दुनिया को नया भरोसा दे रहा है। भारत की ग्रोइंग केपबिलिटीज दे रहा है। पूरी दुनिया को स्टैबिलिटी और प्रोस्परिटी की उमीद दी है। New Emerging Multipolar World Order में भारत को एक मजबूत पीलर के रूप में देखा जा रहा है। जब भारत पीस, डायलोग और डिप्लोमसी की बात कहता है, तो पूरी दुनिया सुनती है। जब भी दुनिया पर संकट आता है, तो भारत सबसे पहले पहुचने वाला देश बनता है। और भारत दुनिया की उम्मिदों को पूरा करने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेगा। लंबे समय तक दुनिया ने एक इन्फ्लियंस ओरियंटेड ग्लोबर आर्डर देखा है। आज की दुनिया को इन्फ्लियंस की नहीं, कान्फ्लियंस की जरुवत है। यह संदेश समागमों और संगमों को पूजने वाले भारत से बहतर भला कौन समझ सकता है। कौन दे सकता है। साथियों, आप सभी रूस में भारत के ब्रेंड एम्बेसेजर्स हैं। जो यहां मिशन में बैठते हैं वो राजडूत है। और जो मिशन के बहार हैं वो राश्ट्रदूत है। आप ऐसे ही रूस और भारत के रिष्टों को मजबूत बनाते रहें। साथियों, साट साल के बाद हिंदुस्तान में कोई सरकार तीसरी बार चुनी जाए। यह अपने आप में बहुत बड़ी बाद है। लेकिन इस चुनावों में सब का ध्यान सारे कैमेरा मोदी पर लगे रहे। उसके कारण कई और महत्वपून घटनाओं के तरफ लोगों का ध्यान नहीं गया। यह से इस चुनाव के समय चार राज्यों में भी चुनाव हुए है। अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, आंद्र, उडिशा। और इन चंगरों राज्यों में एंडिये क्लीन स्वीप बहुमत के साथ विजय हुआ। और अभी अभी तो महाप्रभु जगनाच जी की आतरा चल रही है। जाए जगनाच। उडिशा ने तो बहुत बड़ा रिविलुशन किया है। और इसलिए मैं भी आज आपके बीच में उडिया स्कार्पन काया हूँ। साथ्यों, आप सब पर महाप्रभु जगनाच जी के आशिरवाद बने रहे। आप स्वस्त रहें, आप सम्रुद्ध रहे। इसी कामरा के साथ मैं आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। और ये अमर प्रेम की कहानी है दोस्तों। ये दिनों दिन बढ़ती रहेगी, सपनों को संकल्प में बदलती रहेगी, और हमारे कठोर परिश्रम से हर संकल्प सिद्धी को पार करके रहेगा इसी विश्वाद के साथ। मैं फिर एक बार आपका रदय से बहुत बहुत आभार्य क्या करताँ हूँ। बंदे मातरम बात बात धन्यवाद। बात बात धन्यवाद. झाल